Welcome viewers to my channel जिसका नाम है गेट NOWLEDGE ONLINE। तो आज का जो टॉपिक है वो रिगार्डिंग डॉस डॉस है। तो in continuation to previous commands, हम जैसे कि हमने देखा कि हम किस तरीके से डॉस प्रॉम्प्ट में हम किस तरीके से कमांड्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आज हम और कुछ कमांड्स को देखेंगे, तो आइए चले देखते हैं। तो ये हमारे पास सी प्रॉम्प्ट है। तो आज हम देखेंगे सॉर्ट कमांड को कि हम किस तरीके से एक ड्राइव में जो है उसकी डायरेक्टरीज़ को हम सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने डी आई आर किया तो देखिए अब सामान्य हमारे सामने बहुत सारी सब डायरेक्टरीज़ आ गई है जो सी ड्राइव में है। तो सॉर्ट कमांड को मैं इस्तेमाल करूँगा डी आई आर के साथ। तो D I R pipeline sort, तो आपको क्या करना है, डी आई आर लिखना है, फिर एक लाइन डालनी है। तो पाइपलाइन है क्योंकि अपने जोड़ती है, और सॉर्ट कमांड लिखनी है। तो डी आई आर भी एक कमांड है, सॉर्ट भी कमांड है। तो हम लिखेंगे डी आई आर और पाइपलाइन और सॉर्ट, सॉर्ट लिखेंगे। और इससे क्या हो जाएगा, इससे जो सी ड्राइव में जितनी सारी डायरेक्टरीज़ है, जितने सारे वहाँ कंटेंट्स हैं, वो जो है वो सॉर्ट हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको D I R pipeline sort, तो देखिए मैंने एंटर किया तो आप देखिए ऊपर वाली जो डायरेक्टरीज़ थी और नीचे वाली जो डायरेक्टरीज़ हैं ये दो, ये क्या हो गई, ये सॉर्ट हो गई है। तो जो आ, जिस तरीके से ऊपर वाली डायरेक्टरीज़ हमारे पास अवेलेबल थी उस तरीके से नीचे वाली जो डायरेक्टरीज़ नहीं है वो सॉर्ट हो चुकी हैं। तो फिर मैंने सी एल एस किया, क्लियर स्क्रीन किया। इसके बाद हम और एक कमांड देखेंगे। तो वो हमारे पास जो कमांड है वो मोड कमांड है। तो इसके लिए हमें क्या लिखना है, हमें एक सी प्रॉम्प्ट पे मोड लिखना है। तो जैसे हम मोड लिखेंगे इससे क्या हो जाएगा, स्क्रीन साइज जो है वो मेंटेन हो जाएगा। तो हम कोई फिगर भी लिख सकते हैं इसके साथ में कि आपको जो स्क्रीन का साइज़ कितना रखना है। तो मैंने मोड फिर लिखा 80। तो जैसे मैं एंटर किया तो देखिए व्यूअर्स हमारा जो स्क्रीन है वो उसका साइज़ जो चेंज हो गया है। तो मैं इसको फिर रिसाइज़ कर लेता हूँ। तो उसके बाद मैं दोबारा से मोड कमांड लिखता हूँ और मैं इस वक्त जो है वो साइज़ 40 दे देता हूँ। तो जैसे मैंने एंटर किया तो देखिए व्यूअर्स हमारा जो स्क्रीन है, कमांड स्क्रीन है, उसका साइज़ जो है वो चेंज हो गया। तो मैंने रिसाइज़ किया।
इसके बाद हमारे पास जो दूसरी कमांड आ जाती है वो फ़ाइल कंपेयर कमांड है। तो एफ सी हम इस्तेमाल करते हैं फ़ाइल्स को कंपेयर करने के लिए। तो पहले मैं सी डी डायरेक्शन में जाऊंगा। तो मैं ये सी डी मैंने चेंज डायरेक्टरी, तो मैं डायरेक्शन में गया, फिर मैंने डी I R किया। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर बहुत सारी सब डायरेक्टरीज़ हैं और बहुत सारी फाइल्स हैं। तो यहाँ पर फ़ाइल एफ वन है, फ़ाइल एफ टू है, दूसरा फ़ाइल वन, फ़ाइल टू, ये सारी जो हैं ये फाइल्स हैं हमारे पास अवेलेबल है। तो बाकी जो है वो हमारे पास सब डायरेक्टरीज़ हैं। तो मैं एफ सी कमांड का इस्तेमाल करता हूँ। तो दो फाइल जो हमारे पास एफ वन है और एफ टू है, मैं इसको ही कंपेयर करूँगा। तो मुझे क्या करना है, F C file one file two, यानी उन दो फाइल्स का नाम लिखना है। तो जैसे मैं एंटर करूँगा तो देखिए हमारे पास दोनों फाइल्स जो हैं उनमें जो कंटेंट्स हैं वो सामने आ गए हैं। तो अब देखिए फ़ाइल वन का भी और फ़ाइल टू का भी। तो इसी तरह मेरे पास file one F one F two है, तो मैं एफ सी मैंने लिखा, फिर एफ वन और एफ टू लिखा। तो इस तरीके से दो फाइल जो है कंपेयरिंग जो लिख रहा है comparing files F one and F two, तो उसके कंटेंट्स जो हैं वो हमारे सामने आ गए हैं। इस तरीके से हम एफ सी कमांड का इस्तेमाल करके, फ़ाइल कंपेयरिंग कमांड का इस्तेमाल करके हम दो फाइल्स को कंपेयर कर सकते हैं। तो मैं सी डी स्लैश मैंने लिखा, सी एल एस किया, सी डी स्लैश से मैं डायरेक्टरी से बाहर आ गया और क्लियर मैंने स्क्रीन किया। इसके बाद जो हमारे पास कमांड आती है वो सिस्टम इंफॉर्मेशन कमांड है। उसके लिए हमें क्या लिखना है, सिस्टम इन्फो। तो ये हमारे पास कमांड है to get information about system, to get information about your system. तो अपने सिस्टम के इन्फो के बारे में इंफॉर्मेशन इससे हम कमांड से ले सकते हैं। तो मैं नए से इसको लिखता हूँ, शायद सिंटेक्स इसका सही नहीं था। हाँ देखिए लोडिंग। तो इस तरीके से देखिए सारी जो इन्फॉर्मेशन आपके कंप्यूटर्स के रिगार्डिंग है वो सारी की सारी हमारे पास यहाँ पर डिस्प्ले होगी। वर्चुअल मेमोरी कितनी है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, डोमेन है, नेटवर्क कार्ड, सारा जो भी उसके बारे में इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी आप सिस्टम इन्फो कमांड से देख सकते हैं। तो मैं इसके बाद डायरेक्शन वाली डायरेक्टरी में दोबारा से जाऊंगा।
मैंने type E X T C O M com किया, मैंने कुछ एक्सटर्नल कमांड्स मैंने यहाँ पर ऑलरेडी थोड़ा डिस्क्राइब की हुई है। तो उसमें से हमारे पास जो पहली वाली कमांड है वो डिस्क कंपेयर कमांड है। तो disk comp C O M P comp तो ये जो डिस्क कंपेयर कमांड है compares the content of two floppy disk तो दो फ्लॉपी डिस्क का जो कंटेंट है, वो हम डिस्क कॉम्प से हम कमांड से कंपेयर कर सकते हैं। तो आपको क्या लिखना है? डिस्क कॉम्प लिखना है। तो इसका जो सिंटेक्स है, वो सी प्रॉम्प्ट में आपको क्या लिखना है? D I S K disk C O M P comp फिर ड्राइव वन और ड्राइव टू तो जो भी आपकी फ्लॉपी जो हमारे सिस्टम में दो फ्लॉपी ड्राइव्स अगर हमारे पास होंगे तो दो फ्लॉपीज हम लगाएँगे। तो एक वाली जो ड्राइव होगी लेट it be F होगी, दूसरा जो एफ़ जी होगी तो disk comp F colon G colon तो दोनों में जो कंटेंट्स होंगे वो आपस में कंपेयर हो जाएँगे। तो इस कमांड के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, दो डिस्क का जो है फ्लॉपी डिस्क का हम कंपेयर कर सकते हैं, उनके कंटेंट्स क्या है। उसके बाद हमारे पास दूसरी कमांड जो आ जाती है वो डिस्क कॉपी कमांड आ जाती है। This command allows user to copy the content of one diskette to another. This command allows user to copy the content of one diskette to another. तो इस कमांड से हम क्या कर सकते हैं, हम कॉपी कर सकते हैं हम दो जो contents of the one disk है टू अनदर। उसके लिए हमें क्या करना है, सी प्रॉम्प्ट पे हम लिखेंगे disk copy floppy disk one जो फ्लॉपी डिस्क टू, जो दो फ्लॉपीज होंगी उनका जो ड्राइव्स का नाम होगा, एक का एफ होगा दूसरे का जी होगा। तो डिस्क कॉपी हमें लिखना है एफ कोलन जी कोलन। तो एफ जो पहली वाली जो एफ कोलन वाली जो ड्राइव होगी वहाँ से कंटेंट्स जो है कॉपी होके दूसरी वाली जी कोलन वाली जो ड्राइव होगी दूसरी फ्लॉपी डिस्क टू उसमें वो कॉपी हो जाएगी। इस तरीके से हम दो डिस्क को हम कॉपी कर सकते हैं। दूसरी कमांड हमारे पास आती है चेक डिस्क कमांड। तो इससे हम open the utility to check the hard disk status for any file और एरर। तो इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम स्टेटस ऑफ द फाइल जान सकते हैं और अगर कोई एरर होगा वो भी हम पता कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें सिंटेक्स जो है सी प्रॉम्प्ट में हमें C H K D S K लिखना है चेक डिस्क कमांड, और जैसे ही हम एंटर करेंगे तो उससे जो है सारा स्टेटस फाइल्स का और एरर हमें पता चल जाएगा। इसके बाद हमारे पास दूसरी कमांड आ जाती है, वो स्कैन डिस्क कमांड है। तो स्कैन डिस्क कमांड जो है first introduced with Microsoft DOS 6.2। तो ये 6.2 वर्जन जो माइक्रोसॉफ्ट डॉस का था उसमें इंट्रोड्यूस की गई थी। Capable of checking the hard drive and floppy disk for any error. तो ये हार्ड ड्राइव और फ्लॉपी डिस्क को भी किसी भी एरर के लिए चेक कर सकती है। उसके लिए हमारे पास जो सिंटेक्स आता है तो हमें क्या लिखना है, हमें स्कैन डिस्क और ड्राइव नेम लिखना है। तो जो भी ड्राइव हमारे पास हो गया, हमारे आपके पास कौन सी ड्राइव है आप स्कैन करना चाहते हैं तो वो आप लिख सकते हैं scan disk D colon enter. उसके बाद अगर हमें कोई फ़ाइल चेक करनी है, स्कैन करनी है, तो हम स्कैन डिस्क लिखेंगे। उसके बाद हम ड्राइव नेम देंगे, जैसे सी कोलन स्लैश हम लिखेंगे डायरेक्शन, फिर लिखेंगे slash north slash file name, जो भी फाइल नेम होगा let it be file one. तो इस तरीके से हम पूरा पाथ दे के स्कैन डिस्क लिख के पूरा पाथ देंगे तो उससे हमारा जो है वो फाइल स्कैन हो जाएगी। उसके बाद हमारे पास दूसरी कमांड आ जाए X copy command. X copy command is the robust version of the copy command with additional features. तो एक्स कॉपी जो है यह रोबस्टिक वर्जन है, हर वर्जन ऑफ कॉपी कमांड है, तो इसमें एडिशनल फीचर्स एडिशनल फीचर्स हैं। It is capable of moving the file directories and even whole drive from one location to another. तो आपको क्या करना है, तो हम एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन से ड्राइव को कॉपी कर सकते हैं। उसके लिए हमें क्या लिखना है, एक्स कॉपी सोर्स ड्राइव और डेस्टिनेशन ड्राइव लिखना है। तो अगर आपके पास let it be floppy drive one है, फ्लॉपी ड्राइव टू है, तो मैं X copy fly floppy drive one अगर उसका एफ कोलन होगा, वो एफ कोलन होगा तो फ्लॉपी डिस्क टू होगी, उसका जी कोलन होगा। तो एक्स कॉपी से क्या हो जाएगा, जो एफ कोलन की ड्राइव होगी, एफ वाली ड्राइव होगी, वहाँ से जो वहाँ से जो कंटेंट है वो कॉपी होके जी ड्राइव में चले जाएँगे। आपको क्या लिखना है, X copy F colon G colon. तो एक फ्लॉपी डिस्क से दूसरी फ्लॉपी डिस्क में हम कॉपी कर सकते हैं, कंटेंट्स को कर सकते हैं। तो इसी तरीके से होल ड्राइव जो है वो भी जा सकती हैं, फाइल्स भी हम कॉपी कर सकते हैं और डायरेक्टरीज को भी हम कॉपी कर सकते हैं। तो ये हमारे पास थी एक्स कॉपी कमांड। तो ये हमारे पास बहुत सारी कमांड्स थी जो हमने यहाँ सीखी। इसमें हमारे पास कुछ जो स्कैन डिस्क है, चेक डिस्क है, तो इसका हम चूँकि इसमें बहुत सारा टाइम भी लग जाता है, नियरली अबाउट forty forty five minutes. तो इसके बाद जो है मैंने सी ड्राइव में से बाहर चला गया। तो यहाँ पर मैंने दूसरी कमांड एक लिखी, मैंने लॉग ऑफ कमांड। तो लॉग ऑफ कमांड जो है ये हमारे पास क्या है कि आप क्या कर सकते हैं, आप log off from the command line, जिस अभी हम क्या करें कमांड लाइन पे हम काम कर रहे हैं, तो ग्राफिक जो हमारे पास कमांड इंटरफेस है, तो जब आप लॉग ऑफ कमांड करोगे, एंटर करोगे, तो आप ग्राफिकल मोड, आप कमांड लाइन मोड से ग्राफिकल मोड में चले जाएँगे, तो साइन आउट हो जाएगा। ठीक है, तो इस कमांड को आप इस्तेमाल कीजिए और देखिए इसका क्या इफेक्ट रहता है। अभी मैं अगर इसको एंटर करता हूँ तो लॉग ऑफ हो जाएगा, अभी जो रिकॉर्डिंग है वो भी स्टॉप हो जाएगी। इसलिए आप इस कमांड को देख लीजिएगा कि किस तरीके इसका इफेक्ट क्या रहता है। इसका जो सिंटैक्स सिंपल है, सी प्रॉम्प्ट पे आप पे लॉग ऑफ़ सीधा लिखिए और एंटर कीजिए। तो व्यूवर्स ये आज के लिए था इतनी कमांड जो हमने DOS_COMMANDS के बारे में बहुत कुछ जो हमने थोड़ा बहुत ये जाना, इससे पहले भी बहुत कुछ हम सीख सीख चुके हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। हमारी जो चैनल है गेट NOWLEDGE ONLINE, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं उनका, उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you viewers.